हेलो फ्रेंड वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल तो आज हम बना रहे हैं आलू भुजिया बाजार से बहतर और चटपटी आलू भुजिया हम घर पर ही बनाएंगे तो इसके लिए हमने ये चार आलू लिये इनको हम ग्रेट कर लेंगे तो ये पहले ही हमने वाल की रख करना है तो इधर इससे इससे आपको नहीं करना है पतली वाली से आपको ग्रेट करना तो इधर हमने आलू ग्रेट कर लिये हैं इधर हमने एक चम्मच भर के हल्दी इसमें एड़ किया है और एक चम्मच भर कर ये लाल मिर्च एड़ किया है और एक चम्मच भर कर ये धनिय डाला था क्योंकि इसमें नमक खट्टा भुजियम आता है न टेश्ट लिए तो ये आदी चमच हमने हींग एड किया है स्वाद के लिए इसमें हींग एड किया है और इसमें काला नमक भी एक चमच एड किया है हमने अच्छा टेश्ट आता है और यहां पर यह हमने अजवाइन को पीस कर लिया है तो इसको हम पीस कर इसमें डालेंगे अब यह सारे मसाले इसमें मिक्स कर लेंगे आप इसमें चाठ मसाला भी डालना वो भी अच्छा लगता है और यहां पर हमने यह एक कटोरी भर कर बेस डालते रहेंगे जितना भी लगेगा इसमें हमारा दो कोटोरी लग गया था बेशन ये डो बनाने में तो ऐसे नरम डो बनाकर रखेंगे हम तो यहां पर हमने ये डो बनाकर रख दिया ढख दिया है इसको आद गंटे के लिए रेश्ट पर छोड़ देंगे तो इधर हम तब दो डालें ना तो फिर ये चिपके ना अच्छे से निकल जाए हमारी भूजिया इसके लिए आपको अच्छे से अपनी मसीन को ग्रीस करना है तो पिर यहां पर ये डो हमारा भी ये अच्छे से नरम हो गया अद गंटे रेश्ट पर रख था तो इसको हम इस तरह से लंबा अब ऐसे पेड़ा इसका बना लिया इसको हम मसीन में डालेंगे फिर हमारी ये शेव बहुत अच्छे से निकलेंगे तो इधर हमने अदर ओएल भी रख दिया है तो ओल हमारा गरम हो गया ओल को जादे गरम नहीं करना है मीडियम हॉट तेल में ही इसको प्राइ करेंगे मी जादे मतलब तेज में सेंखेंगे तो जल्दी चल जाएगी जादे मतलब सिलो में सेंखेंगे तो फिर जादे टाइट सी हो जाती है तो मीडियम होट ही रखना है तो इधर देखो वमारा एक बैच बन गया तो इधर हम दूसरा डाल रहे हैं इसके यह गुच्छे बहुत मतलब बहुत सारी चार आलू से बहुत सारी बुजिया बनकर तयार हो जाती है वैसे भी बुजिया बहुत महिंगी मिलती है और तो दो कटोरी बेसन और चार आलू से धेरों बुजिया तयार हो जाती है और पूरे फेस्टिवल पूरी सीजन मजे सिखाईए और सब को पसंद आती है, बच्चे हों, बूडे हों, जवान हों, सब को बुजिया पसंद आती है, गैस टाय उनको भी खिलाव तो तेवहार आ रही है, होली पर आगे से ही बना कर रख लो, तो फिर ये देखो, अमारी इतनी सारी बनकर तयार हुई है, तो मैं आपको इसकी क्रंचनेस तोड़ के दिखा रही हूँ, तो ये देखो, बहुत अच्छी बनी हुई थी, आप भी जरूर बनाना इसको, और बना कर खाना, और सब को खिलाना, तो अमीद करती हूँ कि आपको ये हमारी रेस्पी अच्छी लगी होगी, तो अगर आपको ये हमारी रेस्पी अच्छी को शेयर करो तो थांक्स फॉर वाचिंग माई यूट यूट